एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक छोटा सा वीडियो जो मैंने कल पार्लर में सीखा था पेडीक्योर करना। तो मैं वो आप लोगों को दिखाऊंगी कैसे मैंने पार्लर में सीखा था। वैसे तो यो ये वाला प्रोफेशनल पेडीक्योर नहीं है, मैंने अभी पेडीक्योर की किट नहीं मंगवाई है, तो ये होममेड पेडीक्योर है। तो लेकिन स्टेप तो सारे वैसे ही रहते हैं, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और एक पार्लर के जैसा अपने पैरों पर निखार पाने के लिए घर पर कैसे पेडीक्योर कर सकते हैं, और वो भी एकदम सरल तरीके से, जो आज तक किसी ने यूट्यूब पर नहीं डाला होगा इतना सरल आसान तरीका पेडीक्योर करने का। और बहुत ही सुंदर पैर लग जाते लगते हैं, एकदम ना मुलायम हो जाते हैं। तो आज मैं पेडीक्योर का वीडियो डालूंगी, फिर मैं अगले दिन मैनिक्योर का वीडियो डालूंगी। तो मैंने कल पेडीक्योर मैनिक्योर करना सीखा था और फिर ना मैं कलर लेकर आऊँगी। तो जो मैंने अपने बालों पर हेयर कलर किया है, हाईलाइट किया है बाल, ये देखिए यहाँ पर, तो मैं उसका भी वीडियो शेयर करूँगी आप लोगों से। तो वीडियो को मैं यहाँ वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ। और आज ना मैं घर पर अकेली हूँ, तो मैंने सोचा चलो मैं कुछ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर मैंने एक फ्राईदान गर्म पानी ले लिया था और ये काफ़ी गर्म पानी था, तो इसमें मैंने आधा फ्राईदान ठंडा पानी मिक्स किया है जिससे कि ये पानी गुनगुना हो सके और पैरों में लगे ना। फिर एक पाव शैम्पू लिया है, जो शैम्पू मैं इसी अब गर्म पानी में डाल दूँगी। कोई भी शैम्पू ले सकते हैं। और ये मैंने नमक लिया है, तो नमक ये है टाटा कंपनी का, आपके पास जो नमक हो वो डाल सकते हैं। तो नमक लेना है लगभग एक छोटा चम्मच, तो यहाँ पर मैं अंदाज के नमक डाल रही हूँ। और फिर एक कटा हुआ नींबू लेना है, तो नींबू को मैंने बीच से कट कर लिया है और ये पूरा नींबू मैं इसी में डाल दूँगी, रस इसका सारा निकाल दूँगी और बाकी जो ये छिलका बचेगा ना इसको भी मुझे यूज करना है, तो इसी टब में मैं डाल दूँगी। और उसके बाद यहाँ पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, तो इसकी मुझे मैं दिखा रही हूँ ये। तो <clears throat> दो केमिकल लेना होता है, तो एक तो हाइड्रोजन हो गया, तो हाइड्रोजन की मैं यहाँ पर दो ढक्कन डाल रही हूँ, जिससे कि मतलब मेरे पैर ज़्यादा वो कड़े नहीं हैं, सॉफ्ट हैं, तो मैं दो ढक्कन यूज़ कर रही हूँ। और किस जिसको लगे कि मेरे पैर ज़्यादा हार्ड हैं तो उसमें तीन ढक्कन यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर अमोनिया लिया है, इसके भी हम दो ढक्कन ही डालेंगे। तो इन दोनों और ये दोनों जो केमिकल हैं इनकी मात्रा सेम रखनी है, तो दो ढक्कन रखनी है। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं और इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है ब्रश। तो एक तो वो ये टूथब्रश है, इससे नेल साफ़ करने के लिए, क्योंकि अभी मैंने किट नहीं ख़रीदा है। और फिर जेल है, ये गोल्ड जेल है, काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। और ये स्क्रब है। तो इन चीज़ों को मैंने यहाँ पर ले लिया है। तो चलिए मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर देती हूँ। और सबसे पहले पेडीक्योर में क्या होता है, जो आप लोग अपने नेल्स पर नेल्स लगा के, मतलब नेल पॉलिश लगी होती है, उसको रिमूव करना होता है। तो मैं यहाँ पर रिमूव कर रही हूँ अपनी नेल पॉलिश को रिमूवर से। तो ये अच्छे से मैं रिमूव कर दूँगी। उसके बाद अगर आपको अपने नेल्स को नेल्स की कटिंग करनी है तो आप नेल्स की कटिंग भी कर सकते हैं और फिर फाइल से उसको शेप भी दे सकते हैं। पर मुझे अपने नेल्स कटिंग नहीं करना है और इनका शेप भी प्रॉपर अच्छा ही है, इसलिए मैं वो भी मतलब स्किप कर रही हूँ कटिंग और फाइलर करने का स्किप कर रही हूँ। मैं डायरेक्ट नेल को क्लीन कर रही हूँ। उसके बाद मैं इस गर्म पानी, मतलब गर्म पानी में मैं अपने पैरों को डुबो दूँगी। तो मैं यहाँ पर पायल निकाल रही हूँ जिससे कि पायल ख़राब ना हो, क्योंकि इसमें केमिकल पड़ा हुआ है। तो अब मैं इसमें लगभग पंद्रह बीस मिनट तक अपने पैरों को अच्छे से रखूँगी। और ये जो नींबू था, मैंने दिखाया था कि इसको यूज करना है, इस नींबू के छिलके को मैं अपने नेल्स पर अच्छे से रब करूँगी। लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से इसको रब करना है। इससे ये होता है, जो लोग काफ़ी ज़्यादा नेल पॉलिश लगा कर रखते हैं तो उनके नेल्स येलो कलर के होने लगते हैं, तो वो कलर इससे हट जाता है। पर मैं ज़्यादा नेल पॉलिश नहीं लगाती हूँ, इसलिए मेरे नेल्स येलो कलर के नहीं हैं, पर फिर भी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कर रही थी। तो ये ज़रूर आप लोग कर किया कीजिए। जो नींबू का रस, नींबू का छिलका होता है, उसको नेल्स पर रगड़ दे रगड़ दें और फिर बीच बीच में ना अपने पैरों को ऐसे चलाते रहें, हाथ से थोड़ा सा हाथ से रगड़ दें, ब्रश से रगड़ दें, तो जल्दी से क्लीन हो जाएगा। जितना जितनी भी गंदगी है ना वो सारी फूल जाएगी। और जब आप इस पर ब्रश चलाएंगे ना तो वो अच्छे से छूट जाएगी। तो बहुत ही पैर बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे, क्लीन हो जाएंगे। और वैसे भी तो पेडीक्योर अगर घर में कर रहे हो आप तो महीने में एक दो बार तो कर ही सकते हो, इसमें कुछ भी ज़्यादा पैसे नहीं लगते हैं। एक बार दो केमिकल ख़रीद लो बीस बीस तीस तीस रुपए का, फिर उसी में काम हो जाता है। और अब मैं यहाँ पर अपने पैरों को निकाल लिया है और कपड़े से पोंछ दिया था। उसके बाद मैं स्क्रब लगा रही हूँ। तो स्क्रब मैं हाथ से थोड़ा सा थोड़ी देर मालिश किया, उसके बाद मैं ब्रश से रगड़ दूँगी, क्योंकि पैर हैं, पैर पर हाथ से अच्छे से हो नहीं पाता, तो ब्रश से बहुत ही अच्छे से हो जाता है। और ये ब्रश इस ये ब्रश इसी पेडीक्योर मैनीक्योर के लिए ही होता है। तो ये इससे मैं अच्छे से पूरे ऊपर के पैर, नीचे के पैर, एड़ी, सारे पैरों को अच्छे से मैं रगड़ूंगी और फिर मैं इस पर लगा लूँगी जेल। तो ये इस स्टेप करने के बाद, स्क्राइबर करने के बाद मैं इस पर थोड़ा सा हल्के हाथों से मसाज कर दूँगी ऐसे। फिर उसके बाद मैं जेल लूँगी और जेल से थोड़ी देर मसाज करूँगी। उसके बाद जेल से भी मैं पैर को ब्रश से रगड़ दूँगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ भी स्किप नहीं किया है, मैं पूरा फुल डिटेल दिखा रही हूँ एक पैर का, और अगर दोनों पैर का दिखाऊंगी तो काफ़ी वीडियो बड़ा हो जाएगा, कोई मतलब नहीं रहेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है जेल, और ये जो जेल है ना, इसमें गोल्ड की क्रिस्टल पड़े हुए हैं। काफ़ी अच्छा जेल है, देखने में भी बहुत सुंदर है और इसका यूज़ जब किया जाता है ना तो मतलब जो ग्लो है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। आप देख सकते हैं ना मेरा पैर कैसे साफ साफ से हो गए हैं। तो जेल लगाने के बाद भी मैं इसको अच्छे से थोड़ी देर एक दो मिनट के लिए रगड़ दूंगी और फिर ब्रश से, ये जो टूथब्रश है इससे मैं नेल्स को थोड़ा सा साफ़ कर दूंगी, क्योंकि अभी मैंने किट नहीं लिया है और किट में सारी चीज़ें होती हैं। वैसे तो ये घर पे ही मैं बता रही हूँ। और अब मैं अपने पैरों को कॉटन से पोंछ दूँगी, तौलिए से। तो देखिए मेरे पैर एकदम क्लीन हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ही प्यारे और सुंदर हो गए हैं। तो आपको अपने फेस के साथ साथ अपने हाथ और पैरों को भी ध्यान देना चाहिए। तो महीने में एक बार तो ऐसा कर ही लेना चाहिए, जितनी सारी गंदगी होती है वो सब साफ़ हो जाती है, क्लीन हो जाती है, हट जाती है। तो चलिए मैंने यहाँ पर पायल तो पहन ली है, अब मैं फटाफट से नेल पॉलिश भी लगा लेती हूँ, जिससे मेरे पैर और सुंदर लगने लगेंगे। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर की नेल पॉलिश ले आई हूँ, ये है रेड कलर की नेल पॉलिश जो मैं अपने पैरों पर लगाऊंगी। तो मैंने अपने नेल्स का शेप जैसा था वैसा ही रखा है, फाइल नहीं किया है, क्योंकि मुझे लंबे नेल्स ही पसंद हैं, तो और नेल्स का शेप भी था तो इसलिए मैंने नहीं किया है। और अब मैं अच्छे से बढ़िया हल्के हाथों से नेल पॉलिश लगाऊंगी, जिससे कि इधर उधर ना फैले। तो नेल पॉलिश मेरी लग रही है और आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड कर रही हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।